अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं Khan Nazmin Sharif, welcome to Raheman Pathan YouTube channel. Friend, आज की इस वीडियो में हम लोग कोड और डिकोड, एक्चुअली अल्फ़ाबेट सीरीज़ में से हमारा ये वाला टॉपिक रह गया था। उसमें अल्फ़ाबेट सीरीज़ में जितने भी सब टॉपिक थे उसके वो हम लोगों ने कर लिए थे। जैसे कि अल्फ़ाबेट सीरीज़ का जो क्वेश्चन के क्वेश्चन थे वो हमने किए थे, रिपीटेड सीरीज़ के कर लिए थे। फिर आ, दिए गए अल्फ़ाबेट से कोई नया लफ्ज़ बनाना वो हमने देखे थे। मतलब वो उसके जितने भी टाइप थे वो कुछ वो हो चुके थे हमारे, लेकिन उसमें से कोडिंग और डिकोडिंग वाला जो टाइप था वो हमारा रह गया था। तो इंशाल्लाह उसको हम लोग अब कवर कर लेंगे। तो अल्फ़ाबेट से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन आते हैं वो हमारे कवर हो जाएंगे। ओके, तो देखिए क्या है कोडिंग और डिकोडिंग में क्या है, किस तरह के सवालात पूछे जाते हैं, आज हम देखेंगे इसके अंदर। देखिए सबसे पहले हम बेसिक सीखेंगे, उसके बाद हम जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व करने के तरीके क्या है, किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं हम वो देखेंगे। देखिए सबसे पहले क्या है, इस तरह के सवालात में किसी लफ्ज़ को एक तयशुदा उसूल के मुताबिक एक ख़ास कोड में पेश किया जाता है। लफ्ज़ और नंबरों का ये ख़याली कोड ही के मुताबिक हल करना होता है। इस छुपी हुई इस छुपी हुई उसूल का पता लगाकर सवाल को हल करना होता है। यानी क्या किया जाता है, किसी लफ्ज़ को एक तयशुदा मतलब कोई ख़ास वहाँ पर एक उसूल इस्तेमाल किया जाता है और उस उसूल के मुताबिक उसको कोड दिए कोड दिया जाता है। जैसे सपोज़ यहाँ पर है अगर स्काई स्काई है तो इसको कुछ एक कोड दे दिया जाएगा, इस तरह से एक कोड दे दिया जाएगा कि अगर स्काई को इस तरह से अगर कोड किया जाए तो फिर बाद में कहा जाएगा कि ब्लू को किस तरह से लिखा जाएगा। मतलब यहाँ पर फिर हमको स्काई को टी एल जेड क्यों लिखा गया है, हमको ये रूल फाइंड आउट करना होगा। और उसके बाद जब हमको पता चल जाएगा कि यहाँ पर कौन सा एक तयशुदा उसूल का इस्तेमाल किया गया है, वही उसूल का इस्तेमाल करके हम बी को भी क्या कर सकते हैं, कोडिंग लगा सकते हैं। तो यानी वो कोड जो दिया गया है उसका उसूल आपको पहचानना बहुत ही ज़रूरी है। अब इसमें ज़रूरी बातें क्या है याद रखने के लिए, या कौन सी चीज़ों पर अमल करना ज़रूरी है, कौन सी चीज़ें आपको मालूम होना चाहिए कोडिंग और डिकोडिंग के सवाल जल्द से जल्द सॉल्व करने के लिए। तो देखिए सबसे पहले है इस तरह के सवालात हल करने के लिए अंग्रेज़ी हुर्फ़ तहज्जी के दाएँ और बाएँ से नंबर मालूम होना ज़रूरी है, वरना सवालात को हल करने के लिए ज़्यादा वक्त लग सकता है। यानी इस तरह के जो सवालात होते हैं कभी कभी इनमें जो अंग्रेज़ी हुर्फ़ तहज्जी के जो नंबर होते हैं, जैसे ए का नंबर वन, बी का नंबर दो, तो इस तरह से जैसे यहाँ से अभी लिखेंगे हम तो ये हो जाएगा बाएँ से नंबर ए बी सी डी का। देखिए यहाँ पर मैंने लिख दी हूँ, तो आपको ये जो बाएँ से नंबर है ये भी याद होना चाहिए कि बाएँ से एक नंबर नंबर वन पर ए आता है। और अगर दाएँ से आप देखेंगे तो दाएँ से अगर हम देखेंगे यानी उल्टी ए बी सी डी अगर हम लिखेंगे तो एक नंबर पर जेड आता है, दो नंबर पर वाई आता है, तीन नंबर पर एक्स आता है, चार नंबर पर डब्ल्यू आता है। इस तरह से आपको दाएँ और बाएँ दोनों तरफ से अल्फ़ाबेट की नंबरिंग मालूम होनी चाहिए, वरना क्योंकि कभी कभी इसमें ऐसे भी नंबरिंग का भी कोडिंग डिकोडिंग किया जाता है कि एक ही जगह पर अगर प्लस दो किया जाए, जैसे अगर सपोज़ बॉल है, अगर सपोज बॉल है तो यहाँ पर अगर बी की जगह पर अगर मैंने डी ले ली, मतलब यहाँ पर प्लस वन का उसूल है। ए की जगह पर क्या लेंगे हम, सी लेंगे। एल की जगह पर क्या लेंगे हम, एन लेंगे, यहाँ पर भी एन लेंगे। यानी यहाँ पर इनके नंबरों के अंदर प्लस वन का रूल अपनाया गया है, तो इसके लिए इनके नंबरिंग मालूम होना चाहिए, तभी जाकर आपको ये रूल जो है समझ में आएंगे। ओके, अब देखिए इस तरतीब को याद रखने का आसान तरीका क्या है, तो इस तरतीब को याद रखने के लिए आपको ईजोटी को याद रखना चाहिए। अब क्या है ये ईजोटी, क्योंकि देखिए ई का नंबर होता है, जैसे इस तरह से आपको याद रखना है, ई जे ओ टी और वाई। तो ई का नंबर कितना है, पाँच है, इसका दस है, ये पंद्रह है, ये बीस है और ये पच्चीस है। तो इसके हिसाब से आप ई से पहले के चार आसानी से मालूम कर सकते हैं कि ए क्या आता है, ए बी सी डी, ये चार नंबर तक आते हैं। फिर जे से पहले क्या आता है या ई के बाद क्या आता है, तो ई के फ़ौरन बाद आता है एफ। एफ कितने नंबर पर आता है, छः। जी कितने नंबर पर आ गया, सात। मतलब इस तरह से ये पांच अगर आपको याद है सपोज ई जो टी, तो आप बाकी के भी क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं या फिर बाकी के मालूम कर सकते हैं इनकी मदद से, इनके आगे पीछे वाले अल्फ़ाबेट के नंबर। तो ईजोटी आप याद रखिए, ये आपको अल्फ़ाबेट सीरीज़ के अंदर भी मैं आप बता चुकी थी कि ईजोटी की क्या हेल्प होती है, ईजोटी के ज़रिए हम किस तरह से अल्फ़ाबेट सीरीज़ के क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट कंसेप्ट देखिए क्या है, उल्टी तरतीब, यानी किसी भी हुरूफ की उल्टी तरतीब में, यानी दाएं से बाएं अंग्रेजी हुरूफ तहजी के हुरूफ के नंबर मालूम करना हो तो इसके सीधे हुरूफ के नंबर, सीधी तरतीब के नंबर, यानी बाएं से दाएं वाले नंबर को सत्ताईस में से तफरीक करने पर उल्टी तरतीब का नंबर मालूम हो जाता है। यानी अगर सपोज आपको किसी भी नंबर की, किसी भी अल्फ़ाबेट का उल्टी तरफ से क्या नंबर है अगर वो मालूम करना है, जैसे अभी सी, सपोज सी है, अब सी का मुझे मालूम करना है कि जेड की तरफ से अगर मैं काउंट करते आऊँगी तो सी सी कितने नंबर पर आता है, ये मैं कैसे मालूम करूँगी। तो मैं क्या करूँगी, सत्ताईस में से सी का जो रेगुलर नंबर है ए बी सी तीन नंबर पर आता है, तो ये मैं इसमें से माइनस करूँगी, तब जाकर मुझे मालूम हो जाएगा कि सी जो है बाएं तरफ से कितने नंबर पर आता है। तो कितने नंबर पर आता है वो चौबीस नंबर पर आता है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, बाएं वाले नंबर को दाएं, अगर दाएं से आपको मालूम करना है, यानी उल्टी तरफ से अगर किसी भी अल्फ़ाबेट के नंबर को मालूम करना है आपको, तो सत्ताईस में से उसका रेगुलर जो नंबर है, जैसे ए बी सी डी हम काउंट करते हैं, वो नंबर आप माइनस कर दीजिए। ओके, जैसे यहाँ पर एग्जांपल दिया गया है, सत्ताईस में से सोलह माइनस करते हैं तो ग्यारह आता है। यानी पी का अगर हम देखेंगे तो रेगुलर ए से अगर हम स्टार्ट करते हैं तो पी का नंबर कितना है, सोलह है, लेकिन अगर पीछे से जेड की तरफ से हम स्टार्ट करते हैं तो हमने निकाले उसका नंबर कितना आता है, ग्यारह। अब कुछ ज़रूरी बातें, अहम बातें हैं, हम उनको देखेंगे क्या है।
सवाल हल करते वक्त जब ये मालूम हो जाए कि सवाल में क्या उसूल है तो पूछे गए सवाल को पूरा हल करने की बजाय लफ्ज़ के शुरू और आखिरी हुरूफ का कोड मालूम करें और मुतबादिल में से जवाब चुने। फिर भी जवाब ना मिले तो आखिर से दूसरे हुरूफ का कोड मालूम करें। यानी आपको क्या करना है, जैसे अगर कोई आपको एक वर्ड दे दिया गया है और उसमें आपको पता चल गया कि क्या रूल है आपका, तो जो भी सवाल आपको दिया जाएगा उस सवाल का पहला और आखिरी जो लेटर है बस उसको डिकोड कर दीजिए, आपके पहले की जगह पे क्या आएगा और आखिरी की जगह पर क्या आएगा। तो अगर ये क्वेश्चन में से ये आप ऑप्शन में से अगर आपका पहला और आखिरी मैच कर रहा है तो बाकी के पूरे आपको डिकोड करने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑप्शन में सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर फिर भी आपको नहीं मालूम हो रहा है तो आखिरी वाले से पहले वाला क्या है उसका कोड मालूम कर लीजिए आप कि वहाँ पर डिकोड करने के बाद कौन सा अल्फ़ाबेट आना चाहिए। फिर उसके बाद आप चाहें तो ऑप्शन में से उसको एलिमिनेट कर सकते हैं। इस तरह से पूरे ना हल करते हुए भी आप ये जो है आखिरी के और शुरुआत पहले और आखिरी के दो अल्फ़ाबेट से इनको मालूम कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या है, जब लफ्ज़ों के हुरूफ का कोड बिल्कुल अलग लफ्ज़ों में कोड दे दे तो मान लीजिए कि लफ्ज़ के हुरूफ में जमा या तफरीक की जा रही है। मतलब सपोज जैसे यहाँ पर अभी मैं आपको एग्जांपल देती हूँ, बैट है और नीचे डायरेक्टली इसका कुछ और ही दे दिया गया है, जैसे यहाँ पर दे दी गया है डी जी, कुछ भी अभी मैं फ़िलहाल के लिए ले लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए जो ऊपर के अल्फ़ाबेट एक भी अल्फ़ाबेट यहाँ नीचे मैच कर रहा है क्या, नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर जमा तफरीक का उसूल इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे बी में जमा करेंगे दो तो यहाँ पर डी आएगा। इस तरह से यहाँ पर कोई जमा तफरीक का उसूल इस्तेमाल किया जा सकता है। ओके, अगर बिल्कुल ही हुरूफ अलग है तो। अगर लफ्ज़ के हुरूफ का कोड ऐसा लफ्ज़ हो जिसके सभी हुरूफ सवालिया लफ्ज़ में आ रहे हों तो वहाँ उसी लफ्ज़ के हुरूफ की तरतीब बदलकर कोड मालूम करें। जैसे सपोज़ यहाँ पर अगर दे दिया जाए एलिमेंट, इस तरह से अगर एलिमेंट दे दिया जाए और इसको इस तरह से लिखा जाए अगर, तो यहाँ पर क्या किया गया है, देखिए जितने भी जितने भी हुरूफ इसके अंदर हैं उतने हुरूफ आपको उसके कोड में भी नज़र आ रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि इन्हीं की तरतीब में कुछ तो भी अदल बदल कर दिया गया है और ये नया जो तरतीब है ये यहाँ पर दी गई है। तो अगर आप पूरे रिपीटेशन हो रहे हैं, पूरे अल्फाज पूरे अल्फ़ाबेट अगर रिपीटेशन हो रहे हैं तो आपको क्या करना है, फिर वहाँ पर उनकी ही जगह तब्दील करके देखना है, वहाँ पर उस रूल को आपको फॉलो करना है। ओके, जब लफ्ज़ का कोड आदात यानी नंबर में दिया जाए तो मान लीजिए कि लफ्ज़ अंग्रेज़ी हुर्फ़ तहजी के नंबर को जमा या ज़र्ब करने का अमल होगा। यानी सपोज़ अगर आपको यहाँ पर जैसे जैसे डॉल है, सपोज़ इस तरह से डॉल लिखा हुआ है और अगर इनको कुछ नंबरिंग दे दी जाए, जैसे ये चार नंबर पर आता है, ये कितने नंबर पर आता है? ई जे ओ, देखिए ये पंद्रह नंबर पर आता है। तो इस तरह से अगर इनकी नंबरिंग आपको दे दी जाए तो आप समझ जाइए कि यहाँ पर नंबरिंग यानी अल्फ़ाबेट सीरीज़ के नंबरों का इस्तेमाल किया गया है। ऐसे ही कोई भी नंबर उठाकर नहीं दिए जाते। अल्फ़ाबेट सीरीज़ में जो उनकी नंबरिंग है उसी में कुछ तो भी उसूल वहाँ पर अपनाया गया होगा। ओके, इस तरह के सवालात में महारत हासिल करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, मश्क करें, तब आपको जो है पैटर्न और किस तरह के सवालात होते हैं वो सब जल्दी समझ में आ जाएंगे। अब देखिए कौन-कौन से उसूल मतलब अपनाए जाते हैं क्वेश्चंस के अंदर। जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं उन पर अगर तजज़िया किया जाए, उनका एनालिसिस किया जाए तो कितने उसूल निकल कर सामने आते हैं। देखिए सबसे पहले आता है जमा का उसूल आता है। अब क्या है देखिए जमा का उसूल, एक सवाल के ज़रिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। देखिए क्या है, अगर रोज़ को टी क्यू यू जी लिखा जाए तो बिस्किट को किस तरह लिखेंगे। तब यहाँ पर जमा का उसूल कैसे इस्तेमाल किया गया है, देखिए यहाँ पर मैंने एक्सप्लेन भी कर दिया कि रोज़ के, देखिए ये रोज़ के अल्फ़ाबेट्स के नंबर दिए गए हैं, आर का अठारह है, ओ का पंद्रह है, एस का उन्नीस है और ई का कितना है, फाइव है। और इसका ये जो डिकोड किया गया है, ये जो डिकोडिंग इसकी की गई है वो कि, किस तरह से की गई है। देखिए अठारह में प्लस टू करेंगे तो यहाँ पर आ गया ट्वेंटी, फिफ्टीन में प्लस टू करेंगे तो सेवनटीन, नाइनटीन में प्लस टू करेंगे तो ट्वेंटी वन और फाइव में प्लस टू करेंगे तो सेवन, यानी यहाँ पर प्लस टू वाला रूल क्या किया गया है, अपनाया गया है। तो उसी तरह से बिस्किट के लिए हमको वही रूल अपनाना होगा। अब बी में प्लस टू करेंगे तो कितना आता है चार, नाइन में प्लस टू करेंगे तो कितना आता है इलेवन, नाइनटीन में प्लस टू करेंगे तो ट्वेंटी वन, थ्री में करेंगे तो फाइव, ट्वेंटी वन में करेंगे तो ट्वेंटी थ्री, नाइन में करेंगे तो इलेवन और ट्वेंटी में करेंगे तो ट्वेंटी टू। तो वो नंबर के फिर अल्फ़ाबेट जो है आपको यहाँ पर लिखने हैं। यानी अगर आप नंबरिंग डाल देते हैं तो आपको बहुत जल्दी समझ में आता है कि जमा, तफरीक, ज़र्ब, तकसीम कौन सा रूल अपनाया जा रहा है। जो अल्फ़ाबेट दिए गए हैं उनके नंबरिंग अगर आप यहाँ पर लिख देते हैं तो ओके। तो इस तरह से आपको ये सवालात देखिए जमा का उसूल इस तरह से किया गया। अब दूसरा उसूल क्या है, देखिए तफरीक का उसूल। अब ये उसूल में किस तरह के सवालात होंगे, देखिए सवाल क्या है आपके पास, अगर माइंड को के जी एल बी लिखा जाए तो देखिए माइंड को अगर के जी एल बी लिखा जाता है तो डायग्राम को इसी ज़बान में कैसे लिखेंगे। तो देखिए इसका सॉल्यूशन मैं यहाँ पर नीचे दे चुकी हूँ कैसे सोल्व किया गया। देखिए माइंड पे पहले इनके नंबरिंग किए गए हैं, एम का थर्टीन है, आई का नाइन है, एन का फोर्टीन है और डी का फोर है। उसके बाद नीचे जो दिए गए देखिए यहाँ पर के है तो के का क्या नंबर है, देखिए इसमें से माइनस टू, के का नंबर ग्यारह है, जी का नंबर सात है, एल का नंबर बारह है और बी का नंबर दो है। तो आप अगर गौर करेंगे तो तेरह में से माइनस दो करेंगे तो ग्यारह आता है, इसके नौ में से माइनस दो करेंगे तो सात आता है, चौदह में से माइनस दो करें तो बारह और चार में से माइनस दो करें तो दो। तो ये उन नंबर के अल्फ़ाबेट यानी यहाँ पर लिए गए हैं। तो सेम चीज़ें हमको वही करनी है, डायग्राम के अल्फ़ाबेट के हमको नंबरिंग लिख देनी है और वो नंबरिंग के हिसाब से माइनस टू करने के बाद कौन से नंबर आते हैं, यानी उनसे दो नंबर पहले कौन से नंबर आते हैं वो आपको देखना है। जैसे डी में माइनस टू करेंगे तो क्या आता है, बी आता है, आई में माइनस टू करें तो जी, ए का वाई, ए का वाई किस तरह से आता है, तो ये उल्टी तरतीब, यानी ए के बाद कुछ नहीं है ना माइनस करने के लिए, तो हम वापस से शुरू करेंगे जेड वाई डब्ल्यू इस तरह से शुरू करेंगे। तो इसमें माइनस टू करने के बाद क्या आता है, फिर वाई आ जाता है। ओके, तो इस तरह से जी के बाद क्या आता है, ई, आर का पी, ए का वाई और एम का क्या आता है, यहाँ पर के आता है। तो इस तरह से माइनस वाला उसूल यहाँ पर अपनाया गया है। अब उसूल नंबर तीन क्या है, देखिए जमा व तफरीक का उसूल, यानी तीनों भी उसूल हैं यहाँ, दोनों भी उसूलों का यहाँ पर एक साथ इस्तेमाल किया गया। अगर किसी ज़बान में ड्रामा को A V X O X लिखा जाता है तो उसी ज़बान में वर्ल्ड को कैसे लिखा जाएगा। तो देखिए क्या कहा गया है, ड्रामा को क्या लिखा गया, तो पहले हम ड्रामा और उसके नीचे उसका कोड क्या है वो लिख लेंगे। तो देखिए ड्रामा को क्या है, ड्रामा के नंबरिंग अगर हम डालते हैं तो डी का फोर है, आर का एटीन है, ए का वन है, एम का थर्टीन है और ए का अगेन वन है, और नीचे इनकी कोडिंग डाल। अब इसको कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर हमने नंबरिंग दे दी है। देखिए डी का नंबर है चार, आर का नंबर है अठारह, ए का नंबर है वन, एम का नंबर है थर्टीन और ए का नंबर है वन। तब यहाँ पर इनकी इसकी जो डिकोडिंग की गई है ये वाले अल्फा अल्फ़ाबेट्स की, उसको उसके नीचे लिख देंगे और फिर हम देखेंगे कि क्या कोरिलेशन है। तो देखिए चार और इसका एक है, मतलब माइनस तीन किया गया है, और देखिए अठारह और बाईस है, मतलब यहाँ पर प्लस फोर है। फिर देखिए वन और आ, कितना है यहाँ पर ट्वेंटी फोर है, यानी रिवर्स में इसका माइनस थ्री किया गया है, क्योंकि ए में माइनस थ्री करेंगे तो हमको वापस से जेड डब्ल्यू इस तरह से लेना पड़ेगा। उसके बाद देखिए थर्टीन में प्लस फोर किया गया है तो सेवनटीन आया, फिर वन में वापस से अगेन माइनस थ्री किया गया तो ट्वेंटी फोर, यानी यहाँ पर माइनस थ्री प्लस फोर वाला रूल जो है अपनाया गया है। तो इसको डिकोड करते टाइम, इसकी जो कोडिंग है वो करते टाइम हमको सेम वही रूल अपनाना है। डब्ल्यू ओ आर एल और डी का हमने नंबरिंग लिख दी है ट्वेंटी थ्री, फिफ्टीन, एटीन, ट्वेल्व और फोर, ये इनके नंबरिंग आ गए। ओके, अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमने इसमें पहले क्या है माइनस थ्री है, तो हमने डब्ल्यू में माइनस थ्री करे तो हमको ट्वेंटी मिला, यानी टी मिला। अब प्लस फोर है तो फिफ्टीन में प्लस फोर करे तो नाइनटीन यानी एस मिला, एटीन में माइनस थ्री ओ, एल में प्लस फोर पी और डी में माइनस थ्री ए। तो इस तरह से देखिए प्लस और माइनस दोनों भी जो उसूल है यहाँ पर अपनाए गए हैं। ओके, तो इस तरह से आपको नंबरिंग देकर फाइंड आउट करना है कि कौन सा रूल यहाँ पर अपनाया गया, इससे आपको आसानी होगी। नेक्स्ट देखिए क्या है, अंग्रेजी हुरूफ की जगह का अदल बदल, यानी अगर यहाँ पर देखिए कैसे, जैसे अगर किसी ज़बान में ओडोमीटर को डियोमीटर लिखा जाता है तो उसी ज़बान में सबलीस को कैसे लिखा जाएगा। तो देखिए यहाँ पर अब हमको क्या करना है, सबसे पहले तो हम ये लिख लेंगे ओडोमीटर, यहाँ पर हमने लिख दिए, नीचे उसका कोड हमने लिखे। तो इससे हमको क्या पता चला कि देखिए दो जो अल्फ़ाबेट है आजू बाजू के उनको एक्सचेंज किया गया। जैसे देखिए डी के प्लेस पे यू आ गया, यू के प्लेस पे डी आया, फिर एम के प्लेस पर ओ, ओ के प्लेस पर एम, ई के प्लेस पर टी, टी के प्लेस पर ई, ई के प्लेस पर आर और आर के प्लेस पर ई, यानी ऐसे यहाँ पर इनका क्रॉस में इंटरचेंज किया गया। तो यहाँ पर हमको वैसे ही जो सबलीज है उसको लिखेंगे और उसको ऐसे ही क्रॉस में हम दो दो अल्फ़ाबेट को क्या करेंगे, उनकी जगह को इंटरचेंज करेंगे, एक्सचेंज करेंगे एक दूसरे से। तो ये नया कोड हमको मिल जाता है यहाँ पर इस तरह से। क्या मिला, U S L B A E E S. कहाँ पर है ये देखिए, U S L B A option number B में है, देखिए ये। ओके, नेक्स्ट देखिए क्या है, अगर किसी इशाराती ज़बान में मेंटल को N V M G Z O लिखा जाए तो उसी ज़बान में सिल्वर को कैसे लिखा जाएगा। तो देखिए अब यहाँ पर पहले हम मेंटल को लिखेंगे, उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या किया गया है, देखिए अंग्रेजी हुर्फ़ तहजी के दाएं से नंबर और बाएं से वही नंबर लिए गए हैं, यानी एम जो है ये दाएं बाएं से तेरहवां नंबर है और एन दाएं से तेरहवां नंबर है, ये बाएं से पांचवा नंबर है और ये दाएं से पांचवा नंबर है, यानी ऊपर के अल्फ़ाबेट का बाएं से जो नंबर है नीचे के अल्फ़ाबेट का दाएं से वो नंबर यहाँ पर लिया गया है और इसको डिकोड किया गया। तो उसी तरह से यहाँ पर सिल्वर को भी किया गया है कि एस का बाएं से जो नंबर है रेगुलर नंबर एच का उल्टी जब तरफ से हम अल्फ़ाबेट को गिनेंगे तो ये उसका नंबर आता है। ओके, तो इस तरह से देखिए ये पांच कुछ उसूल थे। अब इसके बाद और क्या ज़रूरी बातें हैं, देखिए किस तरह के पैटर्न और इसमें पूछे जाते हैं। तो इशाराती ज़बान में सिर्फ लेटर का लेटर में ही बदल नहीं होता, इसमें नंबर में भी कोडिंग की जा सकती है। अब कैसे देखिए, अब जैसे एक इशाराती ज़बान में कॉन्शियसली को अब यहाँ पर इस तरह से ये दिया गया है लिखा जाता है, तो उसी ज़बान में सॉइल को कैसे लिखा जाएगा। अब यहाँ पर देखिए क्या है, कॉन्शियसली को हमने लिखेंगे तो यहाँ पर इसका जो नीचे डिकोड किया गया है वो क्या किया गया है देखिए। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, फिर इसकी कोडिंग और डिकोडिंग यही वाले आपको जो ऊपर के जितने भी पांच रूल बताए गए हैं वो उसमें से आपको चेक करना है कि कौन सा रूल यहाँ पर फॉलो हो रहा है और उसके हिसाब से आपको सॉइल की क्या करनी है, यहाँ पर कोडिंग करनी है। ओके, ऑलरेडी ऊपर एक्सप्लेन कर चुकी हूँ मैं। अब हम ये वाला देखेंगे कि एक इशाराती ज़बान में गार्डन को three two five seven six four, water को nine two one six five लिखा जाता है, तो उसी कोड में वार्डन को कैसे लिखा जाएगा। तो देखिए अब यहाँ पर क्या है, देखिए गार्डन का क्या नंबर है वो यहाँ लिख लेंगे, वाटर का क्या नंबर है वो यहाँ लिख लेंगे और वार्डन का क्या नंबर है वो कैसे बनेगा। तो देखिए अब यहाँ पर जी का नंबर थ्री है, ए का नंबर टू है, आर का फाइव है, तो यहाँ से हम डब्लू कहाँ है, देखिए डब्लू यहाँ है, तो इसका नंबर नाइन हमने यहाँ से ले लिए। ए कहाँ दिख रहा है, देखिए ए यहाँ पर भी है, ए यहाँ पर भी, दोनों जगह पर एक ही कोडिंग क्या है, दो है। तो, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर दो ले लेंगे। उसके बाद क्या है, आर है, हम आर को देखेंगे, देखिए आर यहाँ पर भी है पाँच नंबर और यहाँ पर भी सेम पाँच नंबर है, तो यहाँ पर भी आर को हम पाँच नंबर देंगे। उसी तरह से देखिए डी का सेवन नंबर है, डी को सेवन नंबर दिए, ई का छः नंबर है, यहाँ पर ई को छः दिए और एन का चार नंबर है, तो देखिए एन को हमने यहाँ पर चार नंबर दे दिए। तो इस तरह से दोनों वर्ड्स की जो नंबरिंग दी गई उनको कंपेयर करना है और फिर हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि एक पर्टिकुलर नंबर से उसको डिफाइन किया जा रहा है, तो वही नंबरिंग हमको जो दिया गया सवाल है उसमें अप्लाई करना है। ओके, अब देखिए अगर D is equal to four, cover is equal to sixty three, तो base basis is equal to what. अब यहाँ पे देखिए डी इज इक्वल टू कितना है फोर, तो अंग्रेजी हुर्फ तहजी का नंबर है ये डी का, बराबर। अब कवर का कैसे किया गया है, देखिए यहाँ पर कवर इज इक्वल टू कितना है सिक्सटी थ्री है। तो देखिए यहाँ पर क्या किया गया है, कवर का सी का थ्री है, ओ का फिफ्टीन है, वी का ट्वेंटी टू है, ई का फाइव है और आर का एटीन है। तो ये सिक्सटी थ्री कैसे आया, देखिए इन सब का एडिशन करने के बाद जो है यहाँ पर सिक्सटी थ्री आया। तो बस उसी तरह से हमको क्या करना है, बेसिस का भी लिखना है हमको। तो देखिए बेसिस का अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो बी का कितना है टू है, ओके। उसके बाद ए का कितना है वन है, एस का नाइनटीन है, आई का नाइन है और उसके बाद यहाँ पर देखिए एस का नाइनटीन है। तो इन सब का जब एडिशन करते हैं तो क्या आता है इसका फिफ्टी आता है, यानी बेसिस का कोड क्या होगा फिर फाइव जीरो फिफ्टी होगा। अब देखिए नेक्स्ट मिसाल देखिए क्या है, अगर ए टी बराबर ट्वेंटी, बैट बराबर फोर्टी तो कैट बराबर क्या होगा। तो देखिए ए का वन कोड है और टी का ट्वेंटी कोड है, मतलब यहाँ पर इनकी मल्टीप्लाई की गई है। अगर प्लस किया जाता तो ट्वेंटी वन होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर इनका मल्टीप्लाई किया गया ट्वेंटी वन से ट्वेंटी। तो सेम यहाँ पर हम देखेंगे, देखिए ट्वेंटी टू ज़ा कितने होते हैं यहाँ पर फोर्टी, और वन का तो वही आता है फोर्टी वन ज़ा फोर्टी। तो सेम वही चीज़ हमको कैट में करनी है। देखिए थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आता है सिक्सटी आता है, मतलब कैट का कोड क्या होगा यहाँ पर सिक्सटी होगा। तो देखिए मिसालों के ज़रिए हमने हर तरह के पैटर्न देखे कि किस किस तरह के पैटर्न जो है पूछे जाते हैं, ओके। देखिए यहाँ पर भी एक क्वेश्चन और है, देखिए अगर मशीन को nineteen seven nine fourteen fifteen twenty और इलेवन लिखा जाए तो डेंजर को किस तरह से लिखा जाएगा। तो देखिए मशीन में क्या है, देखिए ये वर्ड से कोड किया गया है, उसको वर्ड को नंबरिंग से कोडिंग किया गया। देखिए थर्टीन है तो उसमें प्लस सिक्स करेंगे तो नाइनटीन आता है, वन में प्लस सिक्स करेंगे तो सेवन आता है। इस तरह से प्लस सिक्स वाला जो है रूल यहाँ पर अपनाया गया है और वो नंबर लिए गए हैं, वो नंबर के अल्फ़ाबेट नहीं लिए गए हैं, वो नंबर यहाँ पर लिए गए हैं। तो सेम वही चीज़ हमको यहाँ करनी है, जो सवाल दिया गया है डेंजर उसकी नंबरिंग कर लेंगे हम। उसके बाद फोर में सिक्स मिलाएंगे तो टेन होता है, वन में सिक्स मिलाए तो सेवन होता है, फोर्टीन में सिक्स मिलाए तो ट्वेंटी, सेवन में सिक्स मिलाए तो थर्टीन, फाइव में सिक्स मिलाए तो इलेवन और एटीन में सिक्स मिलाए तो ट्वेंटी फोर होता है। तो देखिए जितने भी टाइप के जितने भी पैटर्न के क्वेश्चन आते हैं वो सारे एक एक मिसाल के जरिए मैं आपको समझा चुकी हूँ। कौन कौन से उसूल अपनाए जाते हैं, जमा का उसूल है, तफरीक का उसूल है, जमा तफरीक दोनों का उसूल है, ज़र्ब का उसूल है, अल्फ़ाबेट का अदल बदल उनकी जगह के एक्सचेंज का उसूल है, अल्फ़ाबेट से नंबरिंग में किस तरह से कन्वर्ट किया जाता है उसका उसूल है। तो ऐसे बहुत सारे हमने अभी यहाँ पर हर एक का एक एक टाइप का क्वेश्चन देखे, जिससे हमको समझ में आ गया कि Coding Decoding में किन किन टाइप के सवालात होते हैं और इनको किस तरह से हमको सॉल्व करना है, क्या लॉजिक वहाँ पर लगाना है। ये जो मिसालें लेने का मकसद यही था कि आपको लॉजिक समझ में आ जाए। एक एक मिसाल के ज़रिए आपको लॉजिक समझ में आया होगा कि कितने टाइप के लॉजिक आप लगा सकते हैं या कितने तरीकों से आप सवालात को सॉल्व कर सकते हैं, ओके।
देखिए क्या है, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगर किसी इशाराती ज़बान में बटर के लिए C V U U F S इस्तेमाल किया जाए तो कॉफ़ी को उसी ज़बान में किस तरह लिखा जाएगा। तो पहले देखिए हम बटर की कोडिंग या डिकोडिंग कर लेंगे कि बटर को किस तरह से कोड किया गया है। तो देखिए B U T T E और आर, ओके। उसके बाद यहाँ हम लिखेंगे सी ओ एफ एफ ई और यहाँ पर ई। अब देखिए यहाँ पर मैं इनके नंबरिंग लिख देती हूँ। बी का नंबर कितना है, टू है, यू का कितना है, ट्वेंटी वन है, टी का कितना है, ट्वेंटी है, अगेन टी कितना है, ट्वेंटी है, ई का कितना है देखिए फाइव है और आर का कितना है, एटीन है, ओके। अब इसके बाद इनके नीचे जो अल्फ़ाबेट लिखे गए हैं वो लिखेंगे हम, क्या है, C V U again U, यहाँ पर एफ और यहाँ पर एस। अब इनके नंबरिंग अगर मैं डालती हूँ तो इनकी नंबरिंग क्या आती है, देखिए इसका थ्री है, इसका ट्वेंटी टू है, ओके, इसका ट्वेंटी वन है, ये भी अगेन ट्वेंटी वन, एफ का कितना है सिक्स है और इसका कितना है नाइनटीन है। तो देखिए उसूल समझ में आ गया आपके, ये टू से थ्री आ गया मतलब प्लस वन है, ये ट्वेंटी वन से ट्वेंटी टू आ गया, ये भी ट्वेंटी वन से अगेन ट्वेंटी टू, ट्वेंटी से ट्वेंटी वन, फाइव से सिक्स और एटीन से नाइनटीन, यानी सिंपली यहाँ पर प्लस वन का रूल फॉलो किया गया है। तो हम यहाँ पर इसका लगा सकते हैं। सी के बाद क्या आता है, डी आता है, ओ के बाद क्या आता है, पी आता है, एफ के बाद क्या आता है, जी, अगेन जी, ई के बाद एफ और एफ। तो यहाँ पर देखिए इसका ये कोड बनता है, ये कहाँ पर नजर आता है हमको, ऑप्शन नंबर ए में दिखाई दे रहा है। तो इस हिसाब से हमने इसको जब डिकोड किए तो ऑप्शन नंबर ए हमको यहाँ पर इसका आंसर मिला, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, अगर चेन्नई के लिए इशाराती ज़बान D I F double O B J हो तो बैंगलोर के लिए क्या होगा। तो सेम चीज़ हम करेंगे, यहाँ पर हम लिख लेंगे C H E, okay, N again N, फिर ए और ये है आई। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ बैंगलोर लिखेंगे B A N G L O R E, okay, ये हो गया। अब हम इसके बाद क्या करेंगे, इनको नंबरिंग देंगे। तो देखिए यहाँ पर इसका पहले मैं लिख लेती हूँ इसका कोड क्या है। देखिए इसके लिए क्या इस्तेमाल किया गया है, D I F O O B और यहाँ पर है जे। तो देखिए इससे हमको क्या पता चल रहा है, देखिए देखकर ही हमको समझ में आ रहा है। सी के बाद आता है डी यानी प्लस वन, एच के बाद आई, ई के बाद एफ, एन के बाद ओ, अगेन एन के बाद ओ, ए के बाद बी और टी के बाद क्या आता है, जे आता है, ओके, सॉरी आई के बाद क्या आता है, जे आता है। तो यहाँ पर हमको सेम इसी तरह से प्लस वन वाला उसूल अपनाना है। बी के बाद क्या आएगा, सी, ए के बाद बी, एन के बाद ओ, जी के बाद एच, एल के बाद एम, ओ के बाद पी, आर के बाद एस और ई के बाद आएगा एफ। तो यहाँ पर देखिए हमको इस तरह से इसका क्या सही जवाब मिला, C B O H M P S F, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इसका सही जवाब है। जब हमने इसको इसको डिकोड किए तो इसका जो कोडिंग दिया गया था सवाल का, तो उसको हमने जब डिकोड किए तो हमको पता चला कि प्लस वन वाला उसूल यहाँ पर अपनाया गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, अगर एप्पल के लिए इशाराती ज़बान B Q Q M F हो तो स्कूल के लिए क्या इस्तेमाल होगा। तो सेम चीज़ हम करते हैं, यहाँ पर हम लिख लेते हैं, पहले एप्पल को लिख लेंगे हम ए पी पी एल और ई लिखे हमने। ओके, और यहाँ पर क्या दिया गया है, school S C H O O और ये एल हमने यहाँ पर लिख लिया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसकी कोड लिखेंगे। क्या कोड है, देखिए यहाँ पर बी है, यहाँ पर क्यू, यहाँ पर क्यू, यहाँ पर एम और यहाँ पर है एफ। तो देखिए यहाँ पर भी हमको क्या नज़र आ रहा है, देखिए ए के बाद बी यानी प्लस वन, पी से क्यू, अगेन पी से Q, L M E F, यहाँ पर भी प्लस वन वाला ही रूल है। देखिए इजी टू डिफिकल्ट क्वेश्चन की तरफ हम जाएंगे। जैसे जैसे मैंने आपको टाइप बताई हूँ पहले उसी उसी टाइप के क्वेश्चन हम ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करेंगे ताकि एक ही पैटर्न आपको समझ में जल्द से जल्द आ जाए। देखिए यहाँ पर क्या बनेगा, फिर एस के बाद क्या आता है, टी आता है, सी के बाद क्या आता है, डी आता है, एच के बाद क्या आता है, आई आता है, ओ का पी, ओ का पी और एल का क्या आता है यहाँ पर एम आता है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो हमारा कौन सा जवाब मिलेगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर हमारा सही जवाब होगा, T D I P P M. Okay, तो ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब है। देखो क्या नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक इशाराती ज़बान में बोट को ईरो लिखा जाता है तो ब्रेड को कैसे लिखा जाएगा। तो देखिए अब यहाँ पर ये लिखते हैं हम बोट, बी ओ ए टी। उसके बाद क्या कहा गया है, क्या है देखिए ड्रेड दिया गया है, डी आर ई ए और डी दिया गया। तब मैं पहले इसके जो कोड दिया गया है वो लिखेंगे। क्या कोड है देखिए इसका, ई आर ओ और यहाँ पर है इसका डब्ल्यू। तो देखिए अब यहाँ पर क्या कोडिंग इस्तेमाल किया गया है, देखिए क्या नज़र आ रहा है आपको, एक बार यहाँ पर हम चेक करेंगे। देखिए यहाँ पर आई थिंक सी होना चाहिए था, यहाँ पर सी आएगा क्योंकि देखिए प्लस थ्री वाला रूल यहाँ पर हमको दिख रहा है कि बी में प्लस थ्री करेंगे तो ई आता है, ओ में प्लस थ्री करेंगे तो आर आता है, ए में प्लस थ्री करेंगे तो सी और टी में प्लस थ्री करेंगे तो यहाँ पर डब्ल्यू आता है। तो उसी तरह से अगर हम इसको देखेंगे कि डी में प्लस थ्री करेंगे तो क्या आता है, ई एफ और यहाँ पर आएगा जी। आर में करेंगे तो क्या आता है, यू. ई का क्या आएगा यहाँ पर, एच। ओके, ए का क्या आएगा यहाँ पर, डी और डी का क्या आएगा यहाँ पर, जी। यानी इस तरह से ये इनकी प्लस थ्री वाला रूल जो है यहाँ पर अपनाया गया है। ओके, तो इस हिसाब से हमारा कौन सा आंसर होता है, फिर ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर हमारा सही जवाब होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, अगर क्रिमिनल के लिए इशाराती ज़बान E T K O K P C N हो तो पुलिस के लिए क्या इस्तेमाल होगा। सेम रूल फॉलो करना है हमको, क्या करेंगे हम पहले लिख लेंगे क्या दिया गया, क्या दिया गया देखिए C R I M I N A और ये है एल, क्रिमिनल। अब इसके लिए क्या दिया, पहले यहाँ पर भी लिख लेंगे किसका पूछा गया है, पुलिस का, पी ओ एल आई सी और यहाँ पर है ई। ओके, अब हम इसका देखेंगे क्रिमिनल के नीचे हम देखेंगे क्या आता है। देखिए क्रिमिनल के नीचे क्या है, E T K O K P C और ये आ गया यहाँ पर एन। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, इसका पहले हम रूल देखेंगे कि क्या रूल यहाँ पर फॉलो किया गया है। तो देखिए यहाँ पर क्या रूल फॉलो किया गया है, देखिए सी के बाद क्या आता है, डी आता है, उसके बाद ई आता है, यानी प्लस टू हमको दिख रहा है यहाँ पर। आर के बाद क्या आता है, एस फिर टी आता है, यानी प्लस टू। आई के बाद जे फिर के आता है, एम के बाद एन फिर ओ आता है, आई के बाद जे फिर के, एन के बाद ओ फिर पी, ए के बाद बी फिर सी आता है और एल के बाद एम उसके बाद एन आता है, मतलब प्लस टू वाला रूल यहाँ पर अपनाया गया। तो सेम वही करना है हमको, पी क्यू यानी यहाँ पर आएगा आर, फिर ओ पी क्यू यहाँ पर आएगा, एल के बाद क्या आता है एम, लेकिन यहाँ पर आएगा एन, आई के बाद क्या आता है जे, लेकिन हमको अगला लेना है के, सी के बाद क्या आता है डी, लेकिन हमको अगला लेना है यहाँ पर ई, और ई के बाद क्या आता है एफ, लेकिन हमको उसके बाद वाला लेना है जी। तो देखिए इस तरह से R Q N K E G जो है पुलिस का कोड बनता है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर हमारा सही जवाब है। ओके, ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा इस तरह से अगर हमने इसको कोड किया तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स है यहाँ पर क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, अगर रिदमिक के लिए इशाराती ज़बान Q X S G L H B हो तो म्यूज़िक का कोड क्या होगा। तो देखिए मैं यहाँ पर पहले लिख लेती हूँ क्या दिया गया है। देखिए R okay Y T H M I और यहाँ पर दिया गया है ये सी, और इसके लिए क्या कोड इस्तेमाल किया गया है, देखिए Q X S G L H और यहाँ पर है बी। तब इनकी नंबरिंग हम यहाँ पर देख लेते हैं क्या दिया गया हमको, किसका निकालना है, म्यूजिक का, एम यू एस आई और ये है सी, यहाँ पर हमको इसका कोड निकालना है। ओके, तो किस तरह से इसका हम निकालेंगे, देखिए अब यहाँ पर पहले हम आर का देखेंगे, आर के बाद क्या आता है, देखिए आर के पीछे जो है क्यू आता है, अगर माइनस वन करें या हम क्यू से जाते, क्यू के बाद आता है आर, एस के बाद आता है एक्स के बाद आता है वाई, एस के बाद आता है टी। यानी यहाँ पर क्या किया गया है, उससे पहले वाला अल्फ़ाबेट लिया गया। तो देखिए एम से पहले क्या आता है हमको यहाँ पर फिर वो लेना होगा। तो एम से पहले क्या आता है, देखिए यहाँ पर एम से पहले आता है एल, यू से पहले क्या आता है टी, एस से पहले क्या आता है आर, आई से पहले क्या आता है एच और सी से पहले क्या आता है बी। तो एल, टी, आर, एच और बी, यानी ऑप्शन नंबर बी देखिए यहाँ पर हमको सही जवाब इसका मिल रहा है। तो देखिए इस तरह से रिवर्स यानी यहाँ पर माइनस वन वाला रूल जो है अपनाया गया है। ओके, तो इस तरह से आपको देखिए रूल ऊपर पूरे बता दिए गए हैं, बस आपको वही लॉजिक नीचे जो क्वेश्चन दिए जा रहे हैं उनमें लगा कर देखना है कि कौन सा लॉजिक यहाँ पर सूट होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है माइट के लिए अगर के जी ई एफ आर हो तो डायरी के लिए क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर हम इसको लिख लेते हैं पहले, तो किसके लिए दिया गया है, एम आई जी एच और टी, और पूछा किसके लिए गया है, डायरी के लिए, डी आई ए आर और ये है वाई। ओके, तो देखिए यहाँ पर हम इसका देख लेते हैं। अब माइट का क्या है, देखिए क्या दिया गया है, के जी ओके ई एफ और ये दिया गया है आर दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर क्या रूल आपको क्या नज़र आ रहा है, देखिए यहाँ पर भी माइनस वाला रूल है, क्योंकि देखिए के के बाद आता है, देखिए एल, एल के बाद आता है एम, यानी ये रिवर्स में गया है, यानी यहाँ पर माइनस टू किया गया है। ओके, देखिए जी एच आई, ओके, यानी यहाँ पर भी माइनस टू हो गया है, यहाँ पर भी माइनस टू, यहाँ पर भी माइनस टू, यहाँ पर भी माइनस टू, यानी हमको दो अल्फ़ाबेट पीछे जाना है। तो डी से दो अल्फ़ाबेट पीछे जाएंगे, एक पीछे जाएंगे तो सी और, और एक पीछे जाएंगे तो बी आता है। आई से दो अल्फ़ाबेट पीछे जाते हैं तो जी आता है। अब देखिए ए से तो स्टार्टिंग ही होती है ना अल्फ़ाबेट की, तो हम ए के पीछे कैसा जाएंगे, तो ए के पीछे जेड और फिर हम लेंगे वाई, यानी हमको वापस से अल्फ़ाबेट शुरू करना है वहाँ पर उल्टी सीरीज में। ए से पहले जेड कंसिडर करेंगे, जेड से पहले अगर हम माइनस करेंगे तो वाई आता है, यानी यहाँ पर आ जाएगा वाई। और आर से दो अल्फ़ाबेट पहले क्या आता है, पी आता है, और वाई से दो अल्फ़ाबेट पहले क्या आता है, डब्ल्यू आता है। तो बी जी वाई पी और डब्ल्यू जो है इसका यहाँ पर सही जवाब है, जो कहाँ पर नजर आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी में नजर आ रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अगर कैनो को के लिए क्या है I F R R G हो तो म्यूजिक के लिए क्या होगा। देखिए तो यहाँ पर पहले हम लिख लेंगे क्या है, देखिए सी A, okay, N O और यहाँ पर है ई। ओके, अब इसके बाद किसका मालूम करना है हम वो देखेंगे, म्यूजिक का मालूम करना है, एम यू एस आई और ये है सी। अब म्यूजिक का हमको यहाँ पर मालूम करना है। अब इसके लिए क्या दिया गया है, देखिए आई है, इसके लिए एफ है, फिर यहाँ पर आर है, ओके अगेन आर है और यहाँ पर क्या है, जी है। तो देखिए अब यहाँ पर क्या कौन सा रूल अपनाया गया है, देखिए यहाँ पर प्लस सिक्स वाला रूल अपनाया गया है। देखिए यहाँ पर आई थिंक आर आर नहीं होना चाहिए था, यहाँ पे देखिए इस तरह से अपनाया गया है, यहाँ पर प्लस सिक्स, फिर इसमें प्लस फाइव, फिर प्लस फोर, फिर प्लस थ्री और फिर प्लस टू, इस तरह से रूल अपनाया गया है यहाँ पर। ओके, तो वही चीज़ हमको यहाँ पर करनी है। एम में प्लस सिक्स करेंगे तो क्या आता है, देखिए एम के बाद N O P Q R और एस आता है, यानी यहाँ पर आ जाएगा हमारा एस। तो देखिए हमको आंसर डायरेक्टली मिल गया ऑप्शन नंबर डी। क्यों? क्योंकि एस पहले ही, मतलब एक ही ऑप्शन में शुरुआत में एस है, लेकिन फिर भी हम जाते हैं यू में पाँच मिलाए तो कितना आता है, जेड आता है। यू के बाद V W X Y and Z, S के बाद क्या आता है, एस के बाद आता है टी यू वी और डब्ल्यू, यानी चार मिलाए तो डब्ल्यू आता है। आई के बाद क्या आता है, देखिए जे के और एल, तीन मिलाए तो एल आता है। सी में दो मिलाना है, सी के बाद डी और ई, तो यहाँ पर आ गया ई, यानी यहाँ पर क्या है प्लस सिक्स या सिक्स फैक्टोरियल का रूल यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है कि सिक्स के फैक्टोरियल लिए गए, यानी plus six plus five plus four plus three plus two इस तरह से यहाँ पर लिया गया है। ओके, तो इस हिसाब से हमारा क्या आंसर बन गया, ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर हमारा आंसर बनता है। ओके, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर गुडनेस के लिए H N P C O D T R हो तो ग्रेटनेस के लिए क्या होगा, हमको यहाँ पर ये पूछा गया है। ओके, तो सबसे पहले हम लिख लेंगे जिसके लिए दिया गया है वो लिखेंगे G O O D N E S और एस दिया गया है। ओके, और पूछा किसके लिए गया है, ओके, अब मालूम किसका करना है, देखिए मालूम करना है ग्रेटनेस का, G R E A T N E और ये S S. Okay, just a minute, फिर से लिखती हूँ, देखिए मैं क्या है, G O O D N E और ये एस एस, और यहाँ पर है हमारा greatness G R E A T N E S S, ये हो गया ग्रेटनेस। ओके, अब उसके बाद देखिए यहाँ पर हमको पहले इसको जो कोड दिया गया है वो लिखना है। इसका क्या कोड दिया गया है, देखिए H N P सी ओ डी टी और ये आर। और इसका क्या दिया गया है, देखिए गुडनेस का क्या है, देखिए यहाँ पर H okay Q F Z U M F R और ये दिया गया है यहाँ पर टी। अब ये कैसे बना, देखिए इससे ये कैसे बना, मैंने कैसे ये आंसर निकाली, हम यहाँ पर देखेंगे। देखिए यहाँ पर ये प्लस वन किया गया है, फिर ये माइनस वन किया गया है, फिर प्लस वन, फिर माइनस वन, इस तरह से किया गया है। तो देखिए तो देखिए किस तरह से आया। फिर देखिए जी में प्लस वन करेंगे तो एच आता है, आर में माइनस वन करेंगे तो क्यू आता है, ओके। फिर ई में प्लस वन करेंगे तो एफ आता है, ए में माइनस वन करेंगे तो जेड आता है, टी में प्लस वन करेंगे तो यू आता है, एन में माइनस वन करेंगे तो एम आता है, ई में प्लस वन करेंगे तो एफ आता है, एस में माइनस वन करेंगे तो आर आता है और एस में प्लस वन करेंगे तो टी आता है। तो देखिए प्लस माइनस दोनों का रूल भी मैंने आपको बताई थी, तो यहाँ पर दोनों का रूल अपनाया गया है, प्लस वन और माइनस वन वाला। तो इस हिसाब से जो है हमारा आंसर कौन सा बनता है, फिर देखिए मैच करिए H Q F Z okay, उसके बाद क्या है यू एम, तो H Q F Z U M यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी में नजर आ रहा है। देखिए U M F R T, तो ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर हमारा सही जवाब होगा। तो इस तरह से देखिए आपको डिकोडिंग Coding Decoding के जो मैंने आपको पैटर्न बताई हूँ या जो रूल बताई हूँ, वो रूल्स को अपनाकर आपको क्या करना है, आंसर तक पहुँचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले एक बात कहूँगी कि अगर आप लोग उर्दू मीडियम के लिए Tait Exam की प्रिपरेशन अगर कर रहे हैं तो एक बार आप एफ एच टू क्लासेस पर विजिट करिए। एफ एच टू क्लासेस ये मेरा पर्सनल चैनल है, आप एक बार यहाँ पर विजिट करिए। यहाँ पर आपको previous year question subject wise करवाए जा रहे हैं विद एक्सप्लेनेशन, रीजनिंग के भी पूरे क्वेश्चन, मैथ्स के भी, यानी वहाँ पर अलग-अलग जो है सेट वाइज आपको अलग-अलग सेट और अलग-अलग उसके सेक्शन वाइज आपको previous year question paper solve करवाए जा रहे हैं। प्लस आईएमपी क्वेश्चंस जो है, यानी साइंस का जितना भी सिलेबस है फिफ्थ टू टेंथ तक का, उसके सिर्फ क्वेश्चन आंसर्स के through, objective type question answer के थ्रू आपको पूरा फिफ्थ टू टेंथ तक का सिलेबस साइंस का भी कवर करवाया जा रहा है। और इंशाल्लाह एग्जाम से पहले पहले बाकी का जो सोशल साइंस है उसका भी सिलेबस आपको ज़रूर कवर करवाया जाएगा। तो एक बार एफ एच टू क्लासेस पर विजिट करिए, Tait Exam से रिलेटेड बहुत कुछ इंपॉर्टेंट आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर टेन है, लफ्ज़ यूनाइटेड को इशाराती ज़बान में S L G R C भी लिखा जाता है, तो लफ्ज़ डिसोन को कैसे लिखा जाएगा? तो देखिए इस सवाल को जो है आपको होमवर्क में करना है और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है कि इसका आंसर क्या है। ओके, जो पैटर्न, जो तरीके, जो आपको लॉजिक बताए गए हैं उनका इस्तेमाल करिए यहाँ पर, और क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, ज़रूर ट्राई कीजिए। और जो ट्रिक्स आपको बताई गई हैं वो आपको यूज़फुल लगी या नहीं लगी, आप मुझे ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो दूसरों तक भी शेयर कीजिए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। नेक्स्ट वीडियो आने तक मुझे दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।